नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Bhaiyaji Technical. आज आपसे बात करने वाले हैं Mi Soundbar के बारे में। Mi Soundbar चाइना में काफ़ी दिन पहले ही लॉन्च हो चुका है, काफ़ी दिन का काफ़ी महीनों पहले, और अब काफ़ी इंतज़ार के बाद, डिमांड के बाद में चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, तकरीबन पाँच हज़ार रुपये की रेंज में आपको मिलेगा केवल और केवल एम आई डॉट कॉम के ऊपर या एम आई के स्टोर्स के ऊपर। ये एक्सक्लूसिव पहली बार ऐसा कर रहा है Xiaomi की अपने ही वेबसाइट पर बेच रहा, कहीं और नहीं। पता नहीं क्यों, शायद उनको पता चल गया उनका मार्केट क्या है। तो छः हज़ार की कीमत वाला भी आपको पाँच हज़ार रुपये में मिलेगा। तो ये जो soundbar है आपको क्यों लेना चाहिए, किस किस चीज़ के साथ कॉम्पिटेबल होगा, इसमें क्या फंक्शंस है, क्या साउंड है और कैसे इसको बनाया गया, सारी डिटेल्स इस video में। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो एक कंपनी ने एक video लॉन्च किया है इसके बारे में, तो उसमें हमके हमको काफ़ी सारी आइडियाज़ आ जाएंगे कि इस वीडियोस के अंदर क्या है, soundbar किस तरह से काम करता है, किस तरह से इसको बनाया गया है। तो आप देखेंगे तो इसके अंदर जो है काफ़ी सारे जो है डिटेल्स दी गई है। और soundbar आप कहेंगे तो soundbar वो चीज़ होती है जो आपको एक थिएटर लाइक एक्सपीरियंस देती है, क्योंकि इसके अंदर आठ स्पीकर दिए गए हैं, उसके बारे में हम थोड़ी देर में देखेंगे। और इसमें मल्टीपल कनेक्टिविटीज़ के पोर्ट्स दिए गए हैं, आपको किसी भी तरह से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना होगा, चाहे वो नया टीवी हो, पुराना टीवी हो या आपको कोई भी bluetooth सिस्टम हो। और इसके ऊपर काफ़ी बढ़िया ऊपर कवर दी गई है, जो फैब्रिक डिज़ाइन दी गई है, काफ़ी प्रीमियम है, जैसे कि आपने अदर म्यूज़िक सिस्टम में सुना होगा। मी की ब्रांडिंग तो है ही है, क्योंकि मी का ही दिया गया है। कनेक्टिविटीज़ के लिए आपको कोई दिक्कत नहीं, ऊपर की तरफ आपको बार दिए गए हैं प्लस माइनस करने के लिए, और इसकी लेंथ काफ़ी अच्छी है जो कि करीब 80 सेंटीमीटर के तकरीबन है। आपके टीवी के अंदर काफ़ी बढ़िया से हो जाएगा, बत्तीस इंच से लेकर चाहे आपकी जितनी बड़ी टीवी हो आप लगा सकते हैं। सिनेमेटिक एक्सपीरियंस मिलेगा आपको काफ़ी अच्छा। फिफ्टी हर्ट्ज़ के इसका साउंड है और इसके अंदर आठ अलग अलग स्पीकर दिए गए हैं आपको छोटे से छोटे से लेकर बड़ा से बड़ा म्यूज़िक आपको डिस्क्राइब करने के लिए। म्यूज़िक bluetooth से कनेक्टिविटीज़ कर सकते हैं, फोर पॉइंट टू की कनेक्टिविटी है। एट साउंड ड्राइवर दिया गया है, इसमें ट्वेंटी मिलीमीटर के दो डोम ट्विटर्स दिए गए हैं साइड साइड में, और रेडिएटर चार दिए गए हैं ताकि आपको हैवी से हैवी साउंड और बास इफेक्ट दिया जा सके। तो इस तरह से आपको जो है क्लियर वॉइस साउंड मिलने वाली है। और ये ना केवल टेबल माउंट होता है, बल्कि ये आपके इसमें लग जाएगा, दीवार में भी कनेक्ट हो जाएगा। इस तरह से यहाँ पे इजीली बंद करके ये एक ऑन ऑफ का स्विच दिया गया है। बाकी आप इसमें फाइबर ऑप्टिक्स केबल लगा सकते हैं। ये पावर का पोर्ट है, थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक यानी ऑक्स के थ्रू भी कनेक्टिविटीज़ कर सकते हैं। लाइन इन दिया है, S P D F port भी दिया गया है। आपकी पुरानी टीवी है तो इसके अंदर भी कनेक्ट कर सकते हैं। bluetooth के थ्रू आप किसी भी डिवाइस से कनेक्ट कर सकते हैं जो कि इसको साउंड प्रोवाइड करेगा। तो ये काफ़ी बढ़िया इसका कर्व डिज़ाइन दिया गया है ताकि आप टीवी के नीचे लगाएँगे तो टीवी की खूबसूरती बढ़ जाएगी। इसमें बताया गया है ट्रेडिशनल में आपको कैसे इतने सारे वायर्स, कनेक्टिविटी मशीन वगैरह, स्पीकर वगैरह होते थे, क्योंकि केवल अब एक वायर के थ्रू ही सारा काम आपका हो जाएगा। तो इस तरह से दिखाई देता है। बस इसका एक फीचर और भी है कि ये 30 सेकेंड में सेटअप हो जाता है। बस टीवी से कनेक्ट करें, पावर सोर्स लगाए और पावर ऑन करें। बस तीन स्टेप का गाइडेंस है इसके अंदर और कुछ इस तरह से इसकी डिज़ाइन दी गई है। टीवी के नीचे आपको कुछ इस तरह से soundbar दिखाई देगा। इसके हम अगर डिटेल स्पेसिफिकेशन में जाए तो स्पीकर यूनिट जो है इसमें sixty five M M two point five inch का बास यूनिट दिया गया है। साथ ही साथ दो छत्तीस एम एम का यानी zero point seven five inch का वॉइस कॉइल दिया गया है और treble unit plus four seventy into fifty five M M के पैसिव रेडिएटर्स दिए गए हैं, जो कि छोटे से छोटे और बड़े से बड़े साउंड को भी कन्वर्ट करके आपको दिखाएंगे। थोड़ा सा वज़न जो है इसका बढ़ जाता है क्योंकि साइज़ काफ़ी अच्छी है, वन पॉइंट नाइन यानी कि दो के करीब समझ लीजिए, और 83 सेंटीमीटर का वाइड वाइड है और लंबाई में आप देख सकते हैं तो ज़्यादा कुछ नहीं है, आठ सेंटीमीटर चौड़ाई इसकी जो है सात सेंटीमीटर की दी गई है। और वॉल माउंट के हिसाब से 41.6 यानी कि 41.6 सेंटीमीटर पे आप इसको वॉल माउंट कर सकते हैं दो छेदों को, और वो अलार्म से लटक जाएगा। तो इस तरह से इसकी दी गई डिटेल्स। और इसके बारे में जो है bluetooth 4.2 को सपोर्ट करता है और इनपुट पावर इसको है 14 वाट लगेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा पावर लग रहा है कंपैरिजन टू अदर चीज़ों के हिसाब से। तो इसके अंदर जो है आपको क्या-क्या मिलने वाला है वो यहाँ पे दिया। एक soundbar मिलेगा, एक यूज़र मैनुअल, एक एडाप्टर, एक एस पी डी I cable भी दे रहे हैं। ये स्क्रू दो मिलेंगी और स्क्रू एक्सपांशन जो कि उसके अंदर रिबिट हम कह सकते हैं, छेद में डाल के स्क्रू फिटअप करते हैं। तो सारा सेटअप आपको मिलेगा, बाहर से लेने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। तो Mi soundbar लगाइए और एंजॉय करिए। भारत में 16 तारीख से मिलना चालू हो जाएगा और केवल और केवल एम आई के स्टोर्स पे और एम आई डॉट कॉम के ऊपर। Thank you.